कैसे मिल सकता है free term insurance? Term insurance वो भी पूरे 100 सालों तक के लिए। एलआईसी की ऐसी कौन सी पॉलिसी है जिसमें मैच्योरिटी होने के बाद भी आपको 100 सालों तक का फ्री टर्म इंश्योरेंस मिलता है? हाय दोस्तों, मेरा नाम है Ashish Singh Rawat. Let's begin the video. जैसा कि वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया था कि ये फ्री टर्म इंश्योरेंस है, वो भी पूरे 100 सालों तक के लिए। अब आप सोच रहे हो यार ये कौन सी पॉलिसी है, कोई भी टर्म इंश्योरेंस जो होता है वो 65 साल के लिए होता है, बट ये 100 साल कौन सी पॉलिसी के बारे में बता रहा है। आज हम बात करने वाला है एलआईसी के ऐसे प्लान के बारे में जिसका नाम है jeevan anand. 15 से लेकर 50 साल तक का व्यक्ति इस पॉलिसी को ले सकता है। लास्ट एज जो रहेगी वो 75 साल की रहेगी, 75 साल में मैच्योरिटी हो जाती है। वन टाइम आपने पॉलिसी ली, मान लीजिए किसी ने 20 साल की 20 साल की उम्र में पॉलिसी ली है तो 20 साल का टर्म आपने चूज किया तो 40 साल में आपको मैच्योरिटी मिल जाती है। 40 साल से लेकर 100 साल तक आपका टर्म इंश्योरेंस चलता रहेगा। सबसे मजे की बात तो ये, इस पॉलिसी की एलिजिबिलिटी क्या है, क्या क्राइटेरिया है, किस उम्र से लेके किस उम्र तक का व्यक्ति इस पॉलिसी को ले सकता है और इसका टर्म कहां से लेके कहां तक जा सकता है, ये सारी डिटेल्स आपको मेरी पूरी वीडियो में मिल जाएगी। आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियोस को शेयर कीजिए। बहुत सारे लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं है, उनको ये जानकारी देना हमारा काम है।
जी एलआईसी का jeevan anand ही एक ऐसी पॉलिसी है जो आपको मैच्योरिटी के साथ साथ 100 सालों तक का होल लाइफ टर्म इंश्योरेंस देती है। table no 915 स्टार्ट करते हैं। वैसे ये कोई मार्केट का शेयर मार्केट वाला प्लान नहीं है दोस्तों, it's non linked plan, profit sharing plan है। एलआईसी आपके साथ बोनस और फाइनल एडिशन बोनस दोनों शेयर करती है मैच्योरिटी के टाइम पे। अगर आप इस पॉलिसी को लेना चाहते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी बता दूं मैं आपको। मिनिमम एज 18 साल से स्टार्ट हो जाती है, मैक्सिमम एज 50 सालों तक ले सकते हैं। सम एश्योर्ड मिनिमम 1 लाख रुपए, 1 लाख रुपए सम एश्योर्ड मतलब कि ऐसा नहीं आपको 1 लाख रुपए देने, सम एश्योर्ड मतलब दुर्घटना होने पे जो एक सम एश्योर्ड बनाया गया वो 1 लाख से स्टार्ट होता है। उसके ऊपर आप 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख जो ले सकते हो, आपकी लिमिट के ऊपर डिपेंड करता है। ये एग्जाम्पल मैंने दे दिया आपको स्क्रीन पे। 5 लाख का पॉलिसी है, इधर भी और उधर भी। इधर एज है 20 साल की बच्चे की, उधर है 25 साल के व्यक्ति की। अब जो टर्म मैंने चूज किया इसमें 25 साल और राइट वाली साइड में 35 साल। इसका मिनिमम देखिए प्रीमियम दे रहा है, मंथली दे रखा है, हाफ ईयरली दे रखा है, ईयरली दे रखा है, दोनों तरफ दे रखा है। टोटल आपने कितना पेमेंट प्रीमियम पे करना है, पांच लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज के आसपास, दूसरी साइड में 5,15,000 के आसपास। इधर आप देख रहे हो 13 लाख का मैच्योरिटी उधर हो रहा है, उधर देख रहे हो आप 25 लाख का मैच्योरिटी हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहां पर इस तरफ हमारा जो 20 साल का एज वाला बंदा है उसकी जो टर्म चूज किया 25 साल का किया, उधर 35 साल का चूज किया। टर्म इतना ज्यादा रहेगा उतना हमारा प्रॉफिट ज्यादा रहेगा। अच्छा, ये बात होगी मैच्योरिटी की। मैच्योरिटी हो जाएगी 25 साल बाद, 35 साल बाद ये मैच्योरिटी अमाउंट हो गया है। साथ में साथ नीचे देखिए आपको मैच्योरिटी के बाद अगर पॉलिसी होल्डर के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो 5 लाख रुपए दोबारा परिवार को मिलते हैं और राइट साइड में भी सेम 5 लाख रुपए दोबारा मिलते हैं। दूसरी कैलकुलेशन मैंने की है 10 लाख रुपए के एवरेज के हिसाब से। इसमें भी आप देख सकते हैं कि व्यक्ति की उम्र 20 साल की है, इधर भी 25 साल की है, दोनों की कैलकुलेशन आपकी स्क्रीन पर है। पॉलिसी मैच्योरिटी होने के बाद भी उसके पास एक कवर रहता है लाइफ टाइम का, यानी कि 10 लाख रुपए का। जब भी वो दोबारा पॉलिसी होल्डर के साथ कभी कोई दुर्घटना होती है पॉलिसी मैच्योरिटी होने के बाद भी, तो भी परिवार को 10 लाख रुपए का नॉमिनी को अमाउंट मिलता है दोनों केसेस में, दोनों दोनों कैलकुलेशंस के साथ। Premium paying option yearly, half yearly, quarter, monthly. Tax benefit eighty C के अंदर आता है। Settlement of maturity and death, single time payment भी मिल सकता है at the time of maturity और डेथ के टाइम पे, राइट। दूसरा ऑप्शन में बोलता है कि आप चूज कर सकते हो, आपको मंथली, हाफ ईयरली, पांच साल के गैप में, दस साल के गैप में, पंद्रह साल के गैप में मिल सकते हैं। ये चुनाव सिर्फ पॉलिसी होल्डर ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। डेथ क्लेम की हम बात करते हैं, इसमें दस लाख का सम अश्योर्ड है, दस लाख की पॉलिसी व्यक्ति ने ले रखी है, पच्चीस साल का उन्होंने टर्म चूज किया, पच्चीस साल के लिए पॉलिसी ली है। एक्सीडेंट की वजह से जो दुर्घटना होती है तो बीस लाख रुपए परिवार को मिलते हैं, नेचुरल डेथ होती है दस दस लाख रुपए मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल पॉलिसी होल्डर दस साल बाद पॉलिसी लेने के दस साल बाद चला जाता है एक्सीडेंट की वजह से, तो नॉमिनी को बीस लाख रुपए तो मिलते हैं। दूसरा एक V S R B wasted simple reversionary bonus, इसकी कैलकुलेशन मैं आपको बता दूं कैसे निकला है। इस इस अकॉर्डिंग दस साल बाद अगर ये पॉलिसी होल्डर चला जाता है उसके परिवार को चौबीस लाख नब्बे हजार रुपए मिल जाते हैं इस पॉलिसी के अंतर्गत। How to calculate V S R B, देखिए सम एश्योर्ड को डिवाइड करना है थाउजेंड से, और जो बोनस का रेट अभी जो चल रहा है फोर्टी नाइन रुपीज चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग से ये स्क्रीन पे आपकी कैलकुलेशन है, जो कि आंकड़ा मैंने निकाला था पिछली स्लाइड में, यहाँ पे forty nine four four lakh ninety thousand rupees का, वो यहाँ पर कैसा है वो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी।